दोस्तों, आजकल के कंप्यूटर टेक्नोलॉजी के पीछे bill gates और उनके microsoft कंपनी का बहुत बड़ा योगदान है। bill gates और उनके साथियों ने microsoft की स्थापना अप्रैल 1975 में की थी, पर हर बिजनेस की तरह उनको भी तुरंत सक्सेस नहीं मिला। शुरुआत में जब सारा काम पेपर और पेन से होता था, तब कोई कंप्यूटर या उनके सॉफ्टवेयर खरीदना नहीं चाहता था। सभी को वो फालतू का खर्चा लगता था, इसीलिए bill gates ने अपने microsoft वर्ड के marketing के लिए ये तरकीब लगाई। उन्होंने ये photo ये दिखलाने के लिए खिंचवाई कि उनके हाथ में जो सीडी है, उस सीडी में इतना इन्फॉर्मेशन स्टोर कर सकते हैं जितना इन्फॉर्मेशन स्टोर करने उतने सारे पेपर्स लगेंगे जिनके ऊपर वो बैठे हैं। इसके पीछे का लॉजिक ये था कि microsoft वर्ड में एक पेज की साइज़ लगभग 30 केबी के आसपास होती है और एक सीडी रोम की साइज़ 7 से 15 जीबी की होती है। अगर हम एवरेज 8 जीबी समझे तो 80 लाख केबी होती है, जिसका मतलब एक सीडी में हम इतने सारे पेजेस स्टोर कर सकते हैं। अगर हम अंदाज़ा हज़ार पेजेस की ऊंचाई 12 सेंटीमीटर पकड़े तो दो लाख छियासठ हज़ार पेजेस की हाइट लगभग 104 फीट या 31 मीटर होती है। इस marketing से bill gates के microsoft को काफ़ी सारे कस्टमर मिले और आज हम देख सकते हैं कि कंप्यूटर और स्टोरेज की टेक्नोलॉजी कितने आगे चली गई है। अगर यही स्टंट कोई आज के दौर में एक टीबी हार्ड ड्राइव से दोहराएगा तो उसे साढ़े तीन करोड़ के आसपास पेपर लग जाएंगे, जिसकी ऊंचाई साढ़े तेरह किलोमीटर तक पहुंचेगी। ये हाइट उतनी होगी जितनी सोलह बुर्ज खलीफा एक के ऊपर एक रखने से होगी। आज डिजिटलाइजेशन की वजह से हमारी ज़िंदगी कितनी आसान हो गई है। हमारे डॉक्यूमेंट्स, एग्ज़ाम्स, इंटरव्यूज़, यहाँ तक कि हमारे बैंक अकाउंट भी डिजिटल हो गए हैं। और इस सब के पीछे bill gates और उनके जैसे कई हस्तियों का हाथ है। ऐसे और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।